तो Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो के अंदर। बात करेंगे crypto market के बारे में, क्या हाल चल रहे हैं। कुछ भी ज़्यादा चेंज अभी हमको आज भी फ़िलहाल देखने को नहीं मिल रहा है। बात तो करेंगे और साथ में बात ये भी करेंगे कि क्या अपडेट्स आ रही हैं, कहाँ कहाँ से आ रही हैं और क्यों ज़रूरी हैं। और आपको पता है अब लास्ट वीक जो है एक वीक रह चुका है 2022 का, बिल्कुल लास्ट सेवन डेज रह चुके हैं और कहीं ना कहीं 2022 बहुत ही बैड ईयर रहा है crypto market के लिए। बिल्कुल एक ऐसा मार्केट के लिए ईयर रहा है। हम बात करेंगे कितना bitcoin इस ईयर के अंदर गिरा और इसके बाद के जो ईयर्स आने वाले हैं, जैसे 2023 स्टार्ट होने वाला है, 2024, फिर 2025, ये जो टाइम रहेगा ये कैसा टाइम रहेगा, क्या मार्केट में हमको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं आने वाले मंथ्स के अंदर, आने वाले जो एक दो साल हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं और मार्केट के अंदर एक बुल रन जल्दी हमको देखने को मिलेगा, उसका भी टाइम फिक्स है, ठीक है। लेकिन मार्केट की बात करने से पहले, अपडेट्स की बात करने से पहले हम आपको एक जो है अपडेट अपनी तरफ से ये देना चाहते हैं कि हम 31 दिसंबर को एक अनाउंसमेंट करने वाले हैं। आप सभी को पता है हमारी जर्नी जो क्रिप्टो की शुरू हुई थी वो काफ़ी टाइम हो चुका है। 2021 से बहुत सारी वीडियोस बैक टू बैक जो है क्रिप्टो को लेके आप, आप तक आई हैं और लगातार आई हैं। और यही जो एक बॉन्ड बना है, बहुत सारे लोग प्यार करते हैं, बहुत सारे लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स आते हैं, आपके बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स आते हैं, मतलब दिल खुश हो जाता है आपके कमेंट्स पढ़ के, है ना। और इसी को लेके हम कुछ जो है आपके साथ शेयर करेंगे, कुछ अनाउंसमेंट करेंगे 31 दिसंबर को, आ, कुछ न्यू फॉर यू चैनल पे भी और Oyeee Rahul के ऊपर भी, ठीक है। आप दोनों चैनल पे अगर जुड़े हुए हैं तो आपको ज़रूर अनाउंसमेंट का आपको वेट करना चाहिए और जो भी अनाउंसमेंट रहेगा सबसे पहले आपको जो है मतलब 31 ऑफ दिसंबर को ही मिलेगा। तो तैयार रहिए 31 दिसंबर के लिए, क्योंकि लास्ट डे है 2022 का और कहीं ना कहीं वो पार्टी वाला डे भी है। बहुत सारे लोग पार्टी भी करेंगे, बहुत सारे लोग अपने हिसाब से सेलिब्रेट करेंगे 31 की नाइट, है ना। लेकिन एक तरफ कोरोना भी जो है वापस आ चुका है, कोरोना रिटर्न आपको देख रहे हो, बहुत सारे केसेस आ रहे हैं। तो जो भी कर रहे हैं सेफ रहिए, सिक्योर रहिए, मतलब सेफ्टी के साथ करिए, ठीक है। और ये थी कुछ अनाउंसमेंट को लेके डिटेल्स। अब बात कर लेते हैं कुछ मार्केट की सिचुएशन। अब मार्केट की सिचुएशन में कुछ नया देखने को मिल ही नहीं रहा है।
और ये ऐसे टाइम पे हो रहा है जहाँ पे एक तो ईयर का एंड होने वाला है, मतलब ज़्यादा टाइम है नहीं, हम दो ट्वेंटी ट्वेंटी टू को बाय बाय कहने वाले हैं। ऐसे टाइम पे bitcoin एक तरह से चिपक गया कहाँ पे, sixteen thousand seven hundred eight hundred. और जब भी ऐसे लेवल पे मार्केट साइडवेज में चली जाती है ना, वहाँ से अब देखो कुछ ना कुछ हलचल हमको देखने को मिलती है। और ये हलचल कहीं ना कहीं बता रही है कि जैसे न्यू ईयर का टाइम नज़दीक आ रहा है या क्रिसमस, आप देखो क्रिसमस भी स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटी फाइव दिसंबर, यानी कल जो है क्रिसमस है। और आप सभी को एडवांस में हमारी तरफ से Merry Christmas, है ना। तो Merry Christmas, क्रिसमस के टाइम पे कैसा, कल का दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज रात में भी कुछ ना कुछ हलचल मार्केट में हो सकती है, और साथ के साथ कल का दिन भी, और साथ के साथ ये पूरा वीक ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि पूरा वीक लास्ट वीक है इस ईयर का भी, इस क्वार्टर फोर का भी, है ना। तो bitcoin कहाँ जाके रुकता है, कहाँ जाके क्लोजिंग करता है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए लेवल कहीं ना कहीं थोड़े से चिपके हुए हैं अभी, मतलब bitcoin अभी सत्रह हज़ार को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। बी एन बी भी अगर आप देखो दो सौ चालीस दो सौ पचास की जो रेंज है उसी में ही चल रहा है। इथीरियम ट्वेल्व एटीन डॉलर पे, एक लाख रुपए पे इथीरियम का प्राइस है। ड्रैप कॉइन की बात कर लें, डी आर ई पी की कॉइन की बात करें तो ये फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ऊपर चला गया था, अभी फोर्टी सेवन परसेंट ऊपर चल रहा है। मार्केट में नया चेंज, बड़ा चेंज कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। अगर आप देखो कुछ कॉइन्स गेनर लिस्ट में हम चलें तो ड्रैप चल रहा है सबसे ऊपर, पचास परसेंट पूरा पूरा जो है इस टाइम पे अभी ऊपर चल रहा है। तो पचास परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है अपने होल्डर्स को। उसके बाद की चल रहा है नाइनटीन परसेंट, वॉक्सेल चल रहा है एट परसेंट, फोर्थ है, ट्रू है, ओ ए एक्स है सेवन एट परसेंट, ये सभी कॉइन्स पंप कर रहे हैं। तो ये कुछ मार्केट के हाल हैं और ये कुछ आज की है गेनर लिस्ट। तो शुरुआत भी हम करेंगे end of bitcoin bear market in 2023 if BTC break this price level. Bitcoin price action in recent ways has been following sideways movement at sixteen thousand five hundred dollar level. और अगर आप देखो यहाँ पे मार्केट इस टाइम पे जो चल रही है वो साइडवेज के अंदर ही चल रही है, मतलब रेंग रहा है bitcoin एक ही लेवल के ऊपर, है ना। और और जैसा कि हम बात कर रहे हैं 2023 की, 2023 बिल्कुल 2022 जैसा तो होगा ही नहीं, क्योंकि 2022 में ही मार्केट इतनी गिर चुकी है कि अगर यहाँ से अगर मार्केट 2023 में गिरती भी है तो वो थोड़ी बहुत ही गिरेगी, ज़्यादा नहीं गिरेगी, और वो लास्ट गिरना होगा bitcoin का, लास्ट क्रैश होगा, है ना। तो अगर आप देखो यहाँ पे it has long been argued that bitcoin price is close to the low and already found to the found the bottom in the current cycle. Bitcoin अभी बॉटम के ऊपर चल रहा है, जो कि एक बहुत अच्छा मौका है चौका मारने के लिए। अब 2023 बिल्कुल दूर नहीं है और हम जैसे कि बात कर रहे हैं तीस हज़ार चालीस हज़ार डॉलर bitcoin हमको दिखा सकता है।
अगर 2023 would BTC regain thirty thousand dollar that it saw earlier in the year, मतलब अगर थोड़ा जल्दी bitcoin जैसे जनवरी फरवरी मार्च, ये जो तीन महीने रहते हैं ना, ये महीने रहते हैं क्वार्टर वन के, है ना, जनवरी फरवरी मार्च। अब ये क्वार्टर वन कैसा जाता है मार्केट के लिए, क्या इस क्वार्टर वन में एक लास्ट एंड फाइनल क्रैश ही हमको देखने को मिलता है? क्योंकि क्रैश तो कहीं ना कहीं एक देखने को मिलेगा जो bitcoin को लेके जाएगा कहाँ पे, दस बारह पे, है ना, जब अगर कोई बैड न्यूज़ आती है। लेकिन उसके बाद जो तीन क्वार्टर और बचेंगे, मतलब और भी पूरा टाइम है 2023 का, तो जैसा 2022 गया है वैसा ही 2023 भी जाएगा। इस चीज़ को थोड़ा सा आप माइंड से निकाल दीजिए कि 2023 हमारे लिए अच्छा ज़रूर होगा। जिस लेवल पे हम रेंग रहे हैं वहाँ से मार्केट ज़रूर उठेगी, एक रिलीफ रैली भी हमको दिखाएगी 2023 के अंदर, चाहे वो मिड में हो, चाहे क्वार्टर थ्री में हो या क्वार्टर फोर में। नेक्स्ट अपडेट भी shiba inu को लेके है। Shiba Inu Binance to add 76 million dollar of SHIB, is Shiba Inu price pump near. मतलब अगर आप देखो Binance ने क्या ऐड किया है भैया, 76 मिलियन डॉलर के shiba inu ऐड किए गए हैं, बहुत बड़ा नंबर होता है 76 मिलियन डॉलर। और Binance is planning to boost its holding, holding by adding more Shiba Inu coins. मतलब shiba inu को जो क्वांटिटी है वो बढ़ रही है, uh, वो भी Binance के बाद जो नंबर वन एक्सचेंज है। Can this positive news Shiba Inu news pump it? और 76 the world largest crypto exchange will be attaching 76 million dollar worth of SHIB ahead. तो इतना बड़ा नंबर है यहाँ पे जो shiba inu का फिर से Binance ने ऐड किया है। और एक बहुत बड़ी बात है कि Binance की तरफ से भी ऐड किया जा रहा है shiba inu को। नेक्स्ट अपडेट है कार्डेनो को लेके। कार्डेनो अगर आप देखो 2022 का जो ईयर रहा है मार्केट के लिए तो अच्छा नहीं रहा है, लेकिन कार्डेनो के लिए भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि कार्डेनो जब अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा था पिछले ईयर की अगर हम बात कर लें, टू डॉलर से भी ऊपर का इसने हाई लगा रखा है, टू दो सौ रुपये से ऊपर भी इस, इसका प्राइस गया है, है ना। तो क्या कार्डेनो का जो प्राइस है फिर से हमको तीन डॉलर जाता हुआ दिख सकता है in the upcoming 2023 bull run. सबसे पहली चीज़ 2023 में बुल रन आएगा ये चीज़ अभी कंफर्म नहीं है, क्योंकि 2023 की स्टार्टिंग बताएगी bitcoin के लेवल्स कहाँ जा रहे हैं। bitcoin अगर हमको बुलिश दिखेगा तो डेफिनेटली 2023 अच्छा ईयर हो सकता है, लेकिन अभी bitcoin में कोई भी बुलिशनेस हमको नहीं दिख रही है, कुछ भी चेंज ज़्यादा bitcoin में अभी फ़िलहाल हमको नहीं दिख रहा है। और कार्डेनो तीन डॉलर जाएगा या नहीं जाएगा ये इसके लिए आपको थोड़ा वेट ज़रूर करना पड़ेगा, है ना। और बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है, आपको पता है कार्डेनो के अंदर बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसके साथ साथ आप वेल एक्यूमुलेशन की बात कर लें, growing NFT sales and इसके साथ प्रोजेक्ट भी बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं कार्डानो पर, लेकिन कहीं ना कहीं कार्डानो में ना अभी भी एक डंप कहीं ना कहीं छुपा हुआ है। वो डंप तभी लगेगा जब bitcoin का डंप लगेगा, है ना। तो वो चीज़ कब पॉसिबल होती है ये देखना ज़्यादा ज़रूरी है मार्केट में। नेक्स्ट अपडेट है सैमसंग की तरफ से। Samsung spend millions on metaverse for Latin Americans. एक तरह से मेटावर्स को लेके सैमसंग पहले भी आगे आया है और Samsung launched its House of Sam experience in Decentraland in October. हाँ, डिसेंट्रलैंड के साथ ऑलरेडी जो है मेटावर्स को एक्सप्लोर कर चुका है and allowing user to interact virtually with the company products. तो सैमसंग एक तरह से जो है मिलियंस ऑफ डॉलर स्पेंड कर रहा है एक तरह से मेटावर्स के ऊपर, मेटावर्स को एक्सप्लोर कर रहा है, है ना। नेक्स्ट अपडेट आ रही है shiba inu को लेके। Shiba Inu SHIB token now on top ten by trading volume among five thousand biggest Ethereum whale in the last twenty four hour. मतलब पिछले 24 घंटे में अगर हम ट्रेडिंग की बात करते हैं, ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करते हैं, टॉप टेन कॉइन्स की बात करते हैं, तो shiba inu टॉप टेन में आया है और वो भी पाँच हज़ार बिगेस्ट इथेरियम वेल्स ने ट्रेड किया है, मतलब ट्वेंटी फोर आवर में shiba inu को। बहुत बड़े सिग्नल्स, क्योंकि हज़ारों वेल्स अगर shiba inu में ट्रेड कर रही हैं तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में कुछ ना कुछ, जैसे bitcoin का कुछ हल्का फुल्का एक जंप लगता है तो बहुत कुछ हो सकता है, है ना। और ईयर एंड का टाइम है, कुछ भी हो सकता है मार्केट के साथ, है ना। तो कुछ भी बड़ा खेल यहाँ पे हो सकता है और जैसे ही आ, कोई अपडेट मार्केट को लेके आएगा हम भी आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो पिछले 24 घंटे में 5000 बिगेस्ट वेल जो है एक तरह से टूट पड़ी है shiba inu पे। नेक्स्ट अपडेट भी shiba inu को लेके है। Users can now buy and sell Shiba Inu instantly with bank card. मतलब अगर आप देखो wallet user, Hiro wallet user can now buy and sell Shiba Inu with a bank card via Guardian, है ना। तो आप देखो Hiro crypto and dApp wallet, we are very excited to announce partnership with Guardian dot com and you can now buy and sell crypto instantly with a bank card through through your Hiro wallet. तो हीरो और गार्डेरियन की एक तरह से पार्टनरशिप हुई है और कहीं ना कहीं shiba inu का भी Support है उसके अंदर। तो आप सीधा जो है कार्ड के ज़रिए जितने भी इनके यूज़र्स हैं वो बाय कर सकेंगे shiba inu को और क्रिप्टोज को सीधा बैंक कार्ड के ज़रिए। तो नेक्स्ट अपडेट भी shiba inu को लेके एक तरह से अभी हमने रिसेंट अभी आपसे शेयर किया कि 76 मिलियन डॉलर के shiba inu खरीदे। अब वो खरीदे कैसे हैं ये भी जानना ज़रूरी है। As Binance US wins the bid to acquire Voyager asset, Let's take a look at some of Voyager current crypto holdings. एक एक तरह से आपको पता है वोयाजर को जो है एक्वायर किया है, टोको क्रिप्टो को एक्वायर किया है रिसेंटली, है ना। और वोयाजर के जो एसेट हैं वो भी आ चुके हैं और टोटल जो एसेट हैं वोयाजर के वो 579 मिलियन डॉलर्स के हैं, जिसमें इथीरियम है 255 मिलियन डॉलर के इथीरियम है, 81.7 मिलियन डॉलर की यूएसडीसी है, लेकिन 76 मिलियन डॉलर वर्थ ऑफ जो है shiba inu coin भी है इस एसेट्स की लिस्ट में। उसके बाद 62 million dollar worth of VBX coin है। उसके बाद मैटिक है 29 मिलियन डॉलर के, 18.5 मिलियन डॉलर के चेन लिंक है। उसके बाद एवेक्सेट एवलांच 10.2 मिलियन डॉलर के। तो एक तरह से shiba inu और आ चुके हैं Binance के पास। ये है कुछ पोर्टफोलियो, अगर आप देखो 578 मिलियन डॉलर का है वोयाजर का, ये Binance ने एक्वायर किया है, जिसके अंदर shiba inu 13% के साथ चल रहा है और एक तरह से 76 मिलियन डॉलर होल्डिंग इंक्रीज हो गई Binance की shiba inu में। लास्ट एंड फाइनल में हम आप बात करेंगे एक रिमाइंडर के बारे में। वैसे तो बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये भी नहीं पता होगा कि आप हॉलीडे पे देखते हैं योर बैंक इज़ क्लोज्ड, आपका बैंक जो है मतलब बैंक हॉलीडेज़ पे ऑफ रहते हैं, क्लोज रहते हैं, एंड bitcoin नेवर क्लोजेस। मतलब हॉलीडे हो या संडे हो या मंडे हो, bitcoin 24/7 जो है ओपन रहता है। bitcoin कभी क्लोज नहीं होता, bitcoin never sleeps. And banks जो हैं क्लोज होते हैं वीकेंड्स पे, हॉलीडेज़ पे, है ना। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। कोई भी क्वेश्चन, कोई सवाल आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम, Twitter के लिंक है, अगर अगर आपने अभी तक हमको वहाँ पे ज्वाइन नहीं किया है, फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना, कोई भी अपडेट मिस नहीं होगा। और किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमेशा अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।